आज के किस्से में जिक्र करेंगे lal krishna adwani की गिरफ्तारी का। इसके साथ ही बताएंगे कि आडवाणी को क्या गिरफ्तार करने के बाद खाने में धीमा जहर दिया जा रहा था। lal krishna adwani को गिरफ्तार करने की योजना लालू प्रसाद ने कैसे बनाई थी। लालू प्रसाद इसका जिक्र करते हुए कहते हैं कि अपने पितृ संगठन आरएसएस से परामर्श कर भाजपा ने गुजरात के सोमनाथ से उत्तर प्रदेश के अयोध्या तक एक राम रथ यात्रा शुरू करने की घोषणा की, ताकि अयोध्या के विवादास्पद स्थल पर राम मंदिर के निर्माण का दबाव बनाया जा सके। इस यात्रा का नेतृत्व तत्कालीन भाजपा अध्यक्ष lal krishna adwani को करना था। यह भाजपा का चतुर कदम था ताकि जनभावनाएं उभार मार सके और धार्मिक आधार पर हिंदू वोटों का ध्रुवीकरण किया जा सके। लालू आगे कहते हैं कि इसके पीछे कम से कम हिंदी पट्टी के राज्यों उत्तर प्रदेश, bihar, राजस्थान और मध्य प्रदेश में धर्म के नाम पर हिंदू वोटों को एकजुट करने की मंशा शामिल थी। इन राज्यों में लोकसभाओं के न केवल काफ़ी सीटें थीं, बल्कि यहाँ मंडल आयोग की रिपोर्ट से लाभान्वित होने वाली पिछड़ी जातियों की आबादी भी बहुत अधिक थी। इसके अलावा आडवाणी की इस रथ यात्रा से केंद्र की वीपी सिंह सरकार को यह संदेश भी दिया जा सकता था कि मंदिर के जरिए मंडल का मुकाबला किया जा सकता है। लालू बताते हैं कि यह दरअसल जनता दल सरकार पर दबाव बनाने की रणनीति थी, क्योंकि भाजपा सरकार को बाहर से समर्थन दे रही थी। लालू आगे कहते हैं कि भाजपा ने खुद को राजनीतिक रूप से मजबूत करने के लिए मजहब का इस्तेमाल किया। इस यात्रा का धार्मिक आस्था से कोई लेना देना नहीं था। भाजपा के नेताओं ने भगवान का बेजा इस्तेमाल किया। इन्होंने भगवान से इन्हें कोई मतलब नहीं है। मैंने उनसे और आरएसएस से पूछा, हमें भगवान राम के बारे में भाषण पिलाने वाले आप होते कौन हैं? राम हमारी सभ्यता का बेहद महत्वपूर्ण हिस्सा है, लेकिन आरएसएस भाजपा ने इसे भी राजनीतिक मुद्दा बना लिया। हम हिंदुओं में आखिरी यात्रा के समय कहा जाता है राम नाम सत्य है। आरएसएस भाजपा की जोड़ी ने किसी और की तुलना में हिंदुओं की आस्था का ज़्यादा नुकसान किया। इसलिए मुख्यमंत्री बनने के बाद मैंने सबसे पहली घोषणा यह की थी कि चाहे मेरा राज्य रहे या जाए, हम दंगाइयों को छोड़ेंगे नहीं। लालू कहते हैं कि मेरे मुख्यमंत्री बनने के बाद bihar में सांप्रदायिक हिंसा की एक भी घटनाएं नहीं हुई थी। मैं हिंदुओं और मुसलमानों के बीच बनी खाई को पाटने के अपने मिशन में लगा हुआ था, लेकिन अब उस सांप्रदायिक भाईचारे को खतरा था। मेरी समझ से आडवाणी की योजना यह थी कि bihar को 1989 की तरह सांप्रदायिक आधार पर बांट दिया जाए। भागलपुर दंगों के घाव अब भी ताज़ा थे। आडवाणी की राम रथ यात्रा को bihar से होकर अयोध्या जाना था। आडवाणी की रथ यात्रा की घोषणा करने के तुरंत बाद मैंने नई दिल्ली में उनसे मुलाकात की। मैंने उनसे बिना लाग लपेट के कहा, आप दंगा फैलाने वाले यात्रा को रोक दीजिए। बहुत परिश्रम से हमने bihar में भाईचारा कायम किया है। अगर आप दंगा यात्रा निकालिएगा तो हम छोड़ेंगे नहीं। लालू कहते हैं कि हालांकि मैंने बहुत स्पष्ट शब्दों में अपनी बात रखी, लेकिन आमने सामने की उस बैठक में मैंने उनसे बातचीत शालीनता में ही की। लेकिन आडवाणी, जो बहुत शांत और मीठी बोली बोलने वाले नेता थे, मेरी बातों से गुस्सा हो गए। वह कहने लगे कि देखता हूँ कौन माई का दूध पिया है जो मेरी रथ यात्रा रोकेगा। मैंने नहले पर दहला मारा, ये लालू कहते हैं, और कहा मैंने माँ और भैंस दोनों का दूध पिया है। आइए bihar में बताता हूँ। इस उक्त तल्ख संदेश के बाद मैं नई दिल्ली से पटना लौट गया। योजनाओं के मुताबिक आडवाणी ने सितंबर 1990 में सोमनाथ से अपनी राम रथ यात्रा शुरू की। उनकी इस यात्रा के दौरान गुजरात में सांप्रदायिक तनाव पैदा हुआ। सोमनाथ से रथ यात्रा निकलते ही उत्तर प्रदेश और bihar समेत कई राज्यों में सांप्रदायिक तनाव फैल गया। अक्टूबर में उनकी रथ यात्रा ने मध्य प्रदेश से होकर जैसे ही bihar, अब के झारखंड के धनबाद में प्रवेश किया, मैंने आडवाणी को गिरफ्तार करने की मंजूरी लेने के लिए प्रधानमंत्री बीपी सिंह को फोन किया। लालू आगे कहते हैं, लेकिन दोनों ही मौकों पर प्रधानमंत्री खामोश रहे। शायद वो असमंजस में थे, क्योंकि उनकी सरकार का अस्तित्व भाजपा के समर्थन पर ही निर्भर था। उसके बाद मैंने धनबाद के डीसी और एसपी को फोन करके आडवाणी को गिरफ्तार करने के निर्देश दिए, लेकिन दोनों पुलिस अधिकारियों ने यह कहते हुए गिरफ्तारी करने से इनकार कर दिया कि इससे सांप्रदायिक तनाव फैल जाएगा। मेरे पास अब कोई उपाय नहीं बचा था। लालू आगे कहते हैं, इसलिए मैंने उन्हें गिरफ्तार करने की एक योजना बनाई। 9 अक्टूबर को उनकी रथ यात्रा समस्तीपुर पहुंचने वाली थी और उसके अगले दिन अयोध्या के लिए प्रस्थान करने वाली थी। अपने यहाँ मैंने बैठक बुलाई और इन लोगों ने उन्हें यही कहा कि यात्रा नहीं रोकी जानी चाहिए। समझौते से संबंधित कई फार्मूले भी सामने आए, लेकिन इनमें से किसी पर भी सहमति नहीं बनी। उस बैठक में कोई समाधान नहीं निकला। इस तनाव भरे माहौल के बीच मैं bihar शरीफ गया, जहां के लोगों ने मुझे एक हरी पगड़ी भेंट की। मैं उसे अपने घर ले आया और खुद से कहा कि यह पगड़ी उस भरोसे का प्रतीक है जो अल्पसंख्यक समुदाय मुझ पर रखता है। इस देश में धर्मनिरपेक्ष चरित्र को मुझे हर हाल में बचाना ही होगा। उस पगड़ी को मैंने अपने बेडरूम में रखा और यह प्रतिज्ञा की कि राज्य में सांप्रदायिक भाईचारा बरकरार रखने की अपनी जिम्मेदारी से मैं कभी पीछे नहीं हटूंगा। मेरे दिमाग में यह बात साफ थी कि आडवाणी की यात्रा अल्पसंख्यक समुदाय और सांप्रदायिक भाईचारे के लिए सीधा और वास्तविक खतरा थी। सख्त कदम उठाने के बारे में मैं सोच लेने के बाद मैंने राज्य के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ बेडरूम में ही एक बैठक की। उसमें प्रधान सचिव मुकुंद प्रसाद और दूसरे अधिकारी बैठक में मौजूद थे। लालू बताते हैं कि मैंने उन सबसे कहा कि यात्रा रोकनी होगी और आडवाणी और उनके साथ संघ परिवार के दूसरे नेताओं जैसे विश्व हिंदू परिषद के दिग्गज अशोक सिंघल को गिरफ्तार करना पड़ेगा। लालू आगे कहते हैं, मेरा इतना कहना था कि कमरे में चुप्पी छा गई। शायद वे भगवान के नाम पर चलने वाली यात्रा के रास्ते में बाधे खड़ा करने के बारे में सुनते ही असहज हो गए थे। लालू आगे कहते हैं कि हमारी शुरुआती योजना यह थी कि आडवाणी को सासाराम में गिरफ्तार किया जाए। वरिष्ठ भाजपा नेता को रोकने को लेकर आने के लिए हेलीकॉप्टर को वहां भेजा गया। मैंने पायलट को इस बारे में बता दिया। बेडरूम की बैठक में जितने भी अधिकारी मौजूद थे, मैंने उन सभी को हमारी योजना के बारे में पूरी गोपनीयता बरतने के लिए कहा। इसके बावजूद सूचना लीक हो गई और आडवाणी ने अपना रूट बदल लिया। इसके बाद आडवाणी को धनबाद में रोकने की योजना बनी, लेकिन जैसा कि मैंने पहले कहा, प्रशासनिक अधिकारियों ने ऐसा करने से मना कर दिया। उनको लगता था कि इससे कानून व्यवस्था की समस्या खड़ी हो जाएगी। ऐसे में प्लान बी तैयार करना जरूरी था। मैंने एक आईएएस अधिकारी आरके सिंह, अब वो आरा से भाजपा के सांसद और नरेंद्र मोदी सरकार में राज्य मंत्री हैं, और डीआईजी रैंक के आईपीएस अधिकारी रामेश्वर उरांव को एक अरण्य मार्ग स्थित अपने आवास पर बुलाया और उनसे इस बारे में बात की। उसके बाद मैंने राज्य के मुख्य सचिव, गृह सचिव और दूसरे वरिष्ठ अधिकारियों के नाम रात 1 बजे विशेष आदेश जारी किया, जिसमें आरके सिंह और उरांव को समस्तीपुर में आडवाणी को गिरफ्तार करने का अधिकार दिया गया। लालू इस योजना के बारे में आगे बताते हैं कि विशेष आदेश पर दस्तखत करने के बाद मैंने मुख्य सचिव, गृह सचिव और दूसरे अधिकारियों को मेरे आवास पर रहने के लिए बुलाया और यह सुनिश्चित किया कि उन्हें टेलीफोन की सुविधा न मिले। मैंने दूसरी बार अपनी योजना को लीक होने देने के लिए मैं तैयार नहीं था और मैंने आरके सिंह और उरांव को सीआरपीएफ से एस्कॉर्ट लेकर समस्तीपुर के लिए रवाना होने का निर्देश दिया और कहा कि वह 10 अक्टूबर की भोर को ही आडवाणी को वहां गिरफ्तार कर लें। मैंने यह भी सुनिश्चित किया कि समस्तीपुर के डीएम और एसपी तक को इसके बारे में कुछ भी मालूम नहीं होना चाहिए। लालू आगे बताते हैं कि मैंने सरकारी पायलट कैप्टन अविनाश को हेलीकॉप्टर समस्तीपुर ले जाने के लिए कहा। सुबह सुबह आडवाणी को गिरफ्तार करने के पीछे उद्देश्य यह था कि काफ़ी देर तक लोगों को इसके बारे में पता नहीं चलेगा और इस बीच उन्हें वहां से दूर ले जाया जा सकेगा। इतनी गोपनीयता के बावजूद आरएसएस भाजपा के कुछ लोगों को इसका अनुमान लग गया था कि मैं आडवाणी को गिरफ्तार कर सकता हूं। 9 अक्टूबर की शाम को उन्होंने मुझसे मुलाकात की और पूछा कि आडवाणी जी को गिरफ्तार करने की आपकी कोई योजना है? लालू बताते हैं कि मैंने जानबूझकर चौंकते हुए कहा, हम पागल हैं क्या? हम आडवाणी जी को क्यों गिरफ्तार करेंगे? वे लौट गए, शराब पी और सो गए। समस्तीपुर में आडवाणी के साथ आए अनेक पत्रकारों ने भी रात में खाना खाया, रस रंजन किया और सो गए।
मैं पूरी रात नहीं सो पाया। मैंने समस्तीपुर के सरकारी गेस्ट हाउस के लैंडलाइन पर फ़ोन किया। तब भोर के 4 बज रहे थे। एक रसोइये ने फ़ोन उठाया। मैंने उसे अपनी पहचान छिपाते हुए कहा, मैं आज अखबार का रिपोर्टर बोल रहा हूँ, आडवाणी जी क्या कर रहे हैं? उसने कहा, वह सो रहे हैं। मैंने फिर उनसे पूछा, वह अकेले हैं या उनके साथ और भी लोग हैं? उसने कहा, वह अपने कमरे में अकेले हैं। मैंने उनसे कहा, आडवाणी जी को चाय दीजिए और उनके कमरे के टेलीफोन का रिसीवर नीचे कर दीजिए। उसके कुछ ही मिनटों बाद रामेश्वर उरांव और आर.के. सिंह ने मुझे सूचना दी कि काम हो गया है। लालू आगे बताते हैं, सुबह जब मैं अपने लॉन में बेहद चिंतित होकर इधर उधर टहल रहा था, तभी मैंने एक हेलीकॉप्टर उड़ते हुए देखा। मुझे लगा कि हमारी योजना फेल हो गई है, क्योंकि हेलीकॉप्टर जिस दिशा से आ रहा था वह समस्तीपुर नहीं लग रहा था। मैंने पायलट से संपर्क किया और पूछा कि क्यों अविनाश बाबू का क्या हुआ? उसने कहा कि ईंधन भराने के कारण उसे चक्कर लगाना पड़ा। आडवाणी को गिरफ्तार करने के बाद आर.के. सिंह और रामेश्वर उरांव ने उन्हें हेलीकॉप्टर में बिठाया। मेरी योजना आडवाणी को bihar बंगाल सीमा के पास दुमका जिले के, लालू बताते हैं कि मेरी योजना बंगाल bihar सीमा के पास दुमका जिले के मसान जोड़ के गेस्ट हाउस में उन्हें नज़रबंद रखने की थी। गिरफ्तारी से एक दिन पहले मैंने दुमका के डिप्टी कमिश्नर सुधीर कुमार को फ़ोन करके यह निर्देश दिया था कि वो गेस्ट हाउस को चाक चौबंद रखे, क्योंकि अगले दिन मैं विजिट के लिए आ सकता हूं। मैंने उन्हें आडवाणी की गिरफ्तारी की योजना के बारे में नहीं बताया। लालू आगे कहते हैं कि जब आडवाणी को गेस्ट हाउस में ले जाया गया, ठीक तभी मैंने सुधीर को दोबारा फ़ोन करके गेस्ट हाउस के गेट पर सुरक्षा की पर्याप्त व्यवस्था करने को कहा। आडवाणी की गिरफ्तारी की खबर तेजी से टीवी चैनलों पर दिखाई जाने लगी और रेडियो पर भी इसका प्रसारण होने लगा। चूंकि आडवाणी की गिरफ्तारी और bihar में हुई थी और मैंने पुलिस को गिरफ्तारी के दौरान बेहद सख्ती बरतने के निर्देश दिए थे, जिसके तहत बाधा डालने वाले को गोली मारने तक के आदेश थे। इसलिए उस ऐतिहासिक घटना का कोई गवाह नहीं था। यहाँ तक कि तब मीडिया भी आसपास नहीं थी, इसलिए उस गिरफ्तारी की कोई तस्वीर नहीं थी। फिलहाल इस किस्से में इतना ही। मिलेंगे फिर अगले एपिसोड में आडवाणी की गिरफ्तारी के बाद के अगले किस्से के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त।